हेलो फ्रेंड्स, आज के कॉन्वर्सेशन का टॉपिक है conversation between two friends on how to get good marks. दो मित्रों के बीच का वार्तालाप जिसमें वो इस बात पर वार्तालाप कर रहे हैं कि कैसे अच्छे मार्क्स या अच्छे नंबर लाए जाएं। लेकिन कॉन्वर्सेशन को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आगे आने वाली सभी यूजफुल वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सके। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Sneha, I am too much scared of exams. Sneha, मैं परीक्षाओं से बहुत ज़्यादा स्केयर्ड हूँ या चिंतित हूँ, या मैं exams के लिए बहुत ही ज़्यादा डरी हुई हूँ। स्केयर्ड माने डरा हुआ होना। I am not able to learn anything. मैं कुछ भी याद करने में सक्षम नहीं हूँ। नॉट एबल मतलब असक्षम। What is your strategy? तुम्हारी क्या योजना है? What is your strategy? I myself am too much worried. मैं खुद ही बहुत ही ज़्यादा चिंतित हूँ। But I have made a strategy for examination. लेकिन मैंने परीक्षाओं के लिए एक योजना बना रखी है। I am not going to study everything. मैं सब कुछ नहीं पढ़ने वाली हूँ। I am not going to study everything. Then what will you do? फिर तुम क्या करोगी? We will have to prepare the whole syllabus. हमें तो पूरे ही सिलेबस की तैयारी करनी पड़ेगी। We will have to prepare the whole syllabus. We could be asked anything. हमसे कुछ भी पूछा जा सकता है। एक बार रीड कर लेते हैं। Sneha, I am too much scared of exams. I am not able to learn anything. What is your strategy? I myself am too much worried, but I have made a strategy for examination. I am not going to study everything. Then what will you do? We will have to prepare the whole syllabus. We could be asked anything. We could be asked anything. Yes, I know. हाँ, मुझे पता है। Yes, I know that. हाँ, यह मुझे पता है। But I am going to select few topics only. लेकिन मैं केवल कुछ ही विषय चुनने वाली हूँ। सिलेक्ट मतलब चुनना, फ्यू मतलब कुछ।
I will study them thoroughly. मैं उन्हें पूरी तरीके से पढ़ूंगी या मैं उनका गहन अध्ययन करूंगी। So that whatever question from that particular topic is asked, I will be able to answer it. जिससे कि उस पर्टिकुलर टॉपिक से या विषय से रिलेटेड जो भी कोई क्वेश्चन पूछा जाए, जो भी कोई प्रश्न पूछा जाए, I will be able to answer it. मैं उसका उत्तर देने में सक्षम रहूंगी। रीड करते हैं। Yes, I know that, but I am going to select few topics only. I will study them thoroughly so that whatever question from that particular topic is asked, I will be able to answer it. That is a good idea. ये तो बहुत ही अच्छा आइडिया है। By following this, we can score passing marks at least. इसको चुनने से हमारे कम से कम पास होने के मार्क्स तो आ ही जाएंगे। By thinking of all the topics, we would not be able to prepare a single one. सभी विषयों के बारे में सोचने से हम एक की भी अच्छे से प्रिपेयर नहीं कर पाएंगे, एक की भी अच्छे से तैयारी नहीं कर पाएंगे। Most of the students get confused by taking the tensions of all the topics. अधिकतर जो विद्यार्थी होते हैं वो सभी विषयों की टेंशन लेने के कारण भ्रमित हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। And they can not even prepare a single topic thoroughly. और वो यहाँ तक कि एक भी विषय अच्छे से तैयार नहीं कर पाते हैं। They give too much of the time on studies. वो बहुत ज़्यादा समय देते हैं पढ़ाई को। इवन then, even then मतलब तब भी, they are not able to score well. तब भी वो अच्छा स्कोर नहीं कर पाते हैं, अच्छे मार्क्स नहीं ला पाते हैं। स्कोर वेल, अच्छे मार्क्स। ये हमारा छोटा सा कॉन्वर्सेशन था जिसके माध्यम से हमने दो मित्रों के बीच के वार्तालाप को दर्शाया है। I hope ये कॉन्वर्सेशन आपको पसंद आया होगा और साथ ही साथ इससे आपने इंग्लिश के बहुत सारे वर्ड्स भी सीखे होंगे और इस टॉपिक पर इंग्लिश में हमें कैसे बातचीत करनी है ये भी आपको पता चला होगा। इसी तरह के और भी टॉपिक्स पर वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और आपको अगर किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर कॉन्वर्सेशन चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना भी मत भूलिएगा।